नमस्कार, जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel naukri chaupal में एक नए वीडियो में नए भर्ती के साथ। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो हम लोग बात करने वाले भारतीय कृषि जैव प्रौद्योगिकी संस्थान की तरफ से जो भर्ती निकल के आई है, जो है गढ़खटंगा रांची में, जिसकी तरफ से भर्ती निकल के आई है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। बहुत ही बम्पर भर्ती होने वाली है दोस्तों। यहाँ पर सैलरी की बात करेंगे तो यहाँ पर आपका पर मंथ तीस हजार रुपये सैलरी होने वाली है। अगर दोस्तों आप ग्रेजुएशन पास किए हैं तो इस भर्ती में भाग ले सकते हैं। आपका कोई भी इस भर्ती में एग्जाम नहीं होने वाली है, आपका इंटरव्यू के माध्यम से यहाँ पर सिलेक्शन होने वाली है। और दोस्तों इंटरव्यू की बात करें तो यहाँ पर आपका इंटरव्यू होने वाली है 18 जनवरी 2024 को होने वाली है। तो जनवरी ही में ही बहुत ही जल्द आपका इंटरव्यू होने वाली है, आपका सिलेक्शन भी बहुत ही जल्द होने वाली है। अगर दोस्तों आप इस भर्ती में भाग लेना चाहते हैं, अगर आप फीमेल है या फिर मेल है, दोनों कैंडिडेट्स इस भर्ती में भाग ले सकते हैं। ऑफलाइन माध्यम से आपको इस भर्ती के लिए फॉर्म फिलअप करना है। तो कैसे फिलअप करना है मैं उसके बारे में भी बताऊंगा, आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इस भर्ती के बारे में पूरी विस्तृत जानकारी लेते हैं। उससे पहले दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ, हमारे इस यूट्यूब चैनल पर प्रत्येक दिन एक नए नए भर्ती के अपडेट मिलते रहती है जो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होने वाली है। तो दोस्तों वीडियो को अगर अच्छा लगे तो जरूर से लाइक कीजिएगा और नए नए भर्ती के अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा, क्योंकि मुझे भी मोटिवेशन मिले और आप सभी के लिए प्रत्येक दिन एक नए नए भर्ती का अपडेट लेके आते रहूँ। तो, तो चलिए दोस्तों हम लोग आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं भारतीय कृषि जैव प्रौद्योगिकी संस्थान गढ़खटंगा रांची की तरफ से जो भर्ती निकल के आई उस भर्ती के बारे में पूरी विस्तृत से। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। साथियों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भारतीय कृषि जैव जैव प्रौद्योगिकी संस्थान गढ़खटंगा रांची की तरफ से नोटिफिकेशन 3 जनवरी 2024 को जारी किया गया है, जिसमें यहाँ पे बताया जा रहा है कि आपको यहाँ पर दिनांक 18/1/2024 पूर्वाह्न 10 बजे आपका वॉक इन इंटरव्यू का आयोजित आयोजित किया जाएगा। जो भी योग्यता आदि का विवरण आपको इस वेबसाइट जो है उस पर उपलब्ध की जाएगी। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इस भर्ती के बारे में पूरी विस्तृत जानकारी। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ पोस्ट के लिए यहाँ पे भर्ती निकाली गई है, जिसका नाम है यंग प्रोफेशनल। यंग प्रोफेशनल यहाँ पर आप देख सकते हैं फर्स्ट नंबर में जो दो आप देख सकते हैं यंग प्रोफेशनल YP1 के लिए, जिसके लिए एक पोस्ट है, जिसके लिए क्वालिफिकेशन दोस्तों अगर आप ग्रेजुएट ग्रेजुएट हैं तो इस भर्ती में भाग ले सकते हैं, इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आप डिप्लोमा किए हैं वेटरनरी साइंस के से तो भी आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हैं। और यहाँ पर आपका सैलरी तीस हज़ार पर मंथ होने वाली है। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप आगे बढ़ते हैं यहाँ पर सेकंड नंबर सेकंड नंबर के पोस्ट के लिए दोस्तों आपका एक पोस्ट निकाली है, जिसमें आपको बायोटेक्नोलॉजी के साथ ग्रेजुएट होना चाहिए या फिर आप लाइफ साइंस के साथ अगर ग्रेजुएट है तो इस भर्ती में भाग ले सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आपका सैलरी यहाँ पर तीन तीस हज़ार रुपये पर मंथ होने वाली है। तो आप इसको आप इस पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करके देख सकते हैं। साथ ही साथ चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पर आप सभी को बता देना चाहता हूँ, यहाँ पर पर मंथ आपका तीस हज़ार सैलरी होने वाली। साथ ही साथ साथ ही साथ दोस्तों अगर आप वाई पी टू के लिए सिलेक्ट होते हैं तो आपको बयालीस हज़ार पर मंथ सैलरी होने वाली। साथ ही साथ हाउस रेंट अलाउ अलाउंस भी आपको पेड किया जाएगा, ठीक है। एप्लीकेशन प्रोसेस की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर eligible candidate must bring the duly filled application in the enclosed perform. यहाँ पर दोस्तों आपको एनेक्सर वन और टू को आपको अपने इंटरव्यू के डेट में लेके आना है। साथ ही साथ attested photo copy of documents and original documents in the at the time of interview. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपका जब इंटरव्यू होगा वहाँ उसी समय आपको फॉर्म को फिलअप करके लेके आना है। साथ ही साथ आपका क्वालिफिकेशन का भी जो भी डॉक्यूमेंट्स हो उसका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी लेके आना है और सेल्फ अटेस्टेड फोटो कॉपी भी लेके आना है। ध्यान दीजिएगा। सभी को बता देना चाहता हूँ, आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो आपको क्या क्या लेके जाना है। सबसे पहले तो आपको एक बायोडाटा बना लेना है, यानी कि रिज्यूम आपको एक बना लेना, पूरी कंप्लीट रिज्यूम। साथ ही साथ आपको सेल्फ अटेस्टेड सर्टिफिकेट और मार्कशीट लेके जाना है, यानी कि टेंथ का जो भी मार्कशीट हो आपको उसको लेके जाना है। उसके साथ साथ फोटोकॉपी में आपको सेल्फ अटेस्टेड करना है। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपके पास है तो वो भी आपको लेके जाना है और नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट आपको लेके जाना जो करेंट एम्प्लॉयर आप हो, आपका हो। यानी कि दोस्तों अगर आप कहीं पे जॉब करते हो तो वहाँ का ऑब्जेक्शन नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट आपको लेके जाना है, आपको अपना एम्प्लॉयर से साइन करा लेना है, ठीक है ना। और दोस्तों एज की बात करें तो कौन कितने साल से कितने साल के लोग कैंडिडेट्स इस भर्ती में भाग ले सकते हैं, तो यहाँ पर मिनिमम आपका 21 साल होना चाहिए और मैक्सिमम आपका 45 वर्ष होना चाहिए। और दोस्तों यहाँ पर एज में रिलैक्सेशन भी आपको दिया जाएगा, आप पूरी डिटेल्स आप यहाँ पे पढ़ के देख सकते हैं। यहाँ पर यहाँ पर आपका इंटरव्यू कहाँ होने वाली है, इंटरव्यू दोस्तों आपको आईसीएआर लैब फार्म में ही, जहाँ पे आपका जो ये कंपनी है गढ़खंडगा रांची में, वहीं पे आपको इंटरव्यू लिया जाएगा। आप दोस्तों गूगल में सर्च करेंगे तो आपको ये लोकेशन दिख जाएगा। यहाँ पर आप गूगल में सर्च कीजिएगा भारतीय कृषि जैव प्रौद्योगिकी संस्थान गढ़खटगा रांची, तो आपको लोकेशन दिखाई देगा, आप देख सकते हैं। आपको डिस्क्रिप्शन में लोके, लोकेशन का लिंक भी दिया जाएगा, वहां से आप देख सकते हैं कि लोकेशन कहां पे है। तो यहाँ पर हम लोग फॉर्म को देखते हैं तो फॉर्म इस प्रकार से आपको यहाँ पे दिया गया है। आपको डिस्क्रिप्शन में इसका पीडीएफ फाइल मिल जाएगा, जहाँ से आप डाउनलोड करके प्रिंट करा सकते हैं और इस फॉर्म को फिलअप करके इंटरव्यू के समय में आप जा सकते हैं। तो दोस्तों ये एक छोटा सा अपडेट आपको देना था। अगर आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हैं तो जरूर से जरूर इस भर्ती के लिए फॉर्म भरें और इंटरव्यू में जाए। अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपका जॉब यहाँ पे पक्का हो जाएगा। दोस्तों दोस्तों ये जॉब कैसी होने वाली है तो आपको यहाँ पे बता देना चाहता हूँ, ये टेम्प्रोरी या फिर कॉन्ट्रैक्ट बेस पे ये जॉब है, यानी कि आपका परमानेंट जॉब ये नहीं होने वाली है। फिर भी दोस्तों अगर आपका ये जॉब लग गई हो, मान के चलिए कि साल दो साल के लिए भी आपका ये जॉब लग जाती है तो आपको तीस हज़ार पर मंथ की सैलरी मिलने वाली, तो आपका लाइफ हो सके सेट हो सकता है, ठीक है ना। तो ये एक छोटा सा अपडेट आपको देना था दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से। अगर वीडियो अच्छा लगे, कुछ जानकारी मिली हो तो जरूर से जरूर वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे ही नए नए प्राइवेट जॉब, गवर्नमेंट जॉब के वैकेंसी के अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। चलिए आगे आने वाले वीडियो में फिर से एक नए अपडेट के साथ मिलेंगे, एक नए भर्ती के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।